आज हम लोग चवालीसवें सूत्र को पढ़ेंगे। चवालीसवां सूत्र पाँच चीजों की चर्चा करता है। जैसा कि कल मैंने आपके सामने ये विषय रखा था, स्थूल, स्वरूप, सूक्ष्म, अन्वय, अर्थवत्व, ये पाँच किसी भी वस्तु की पाँच स्थितियाँ होती हैं। दुनिया की कोई भी वस्तु हो वो इन पाँच स्थितियों से होकर गुजरेगी। अगर हम जो हमारे सामने आज है उससे मूल रूप तक जाएँ तो यही क्रम रहेगा जो क्रम है, स्थूल, स्वरूप, सूक्ष्म, अन्वय और अर्थवत्व। और यदि हम पीछे से अब तक की ओर आए, सूक्ष्म से स्थूल की ओर आए, तो क्रम रहेगा अर्थवत्व, अन्वय, सूक्ष्म, स्वरूप, स्थूल। अगर इन पाँचों पर संयम कर लिया जाए, संयम अर्थात अगर इन पाँचों स्थितियों को जान लिया जाए, कब कौन सी स्थिति होती है या किस स्थिति में वस्तु कैसा प्रभाव डालती है, क्या उसके अलग-अलग अंतर आते हैं रूपों में, अगर उनको जान लिया जाए तो भूतजय, भूतों पर विजय प्राप्त हो जाती है। किन भूतों पर? यही स्थूल भूत जो हमारे सामने है, पृथ्वी, अग्नि, जल, वायु, आकाश। कल मैंने आपके सामने इन पाँचों का बड़ा मोटा मोटा सा अर्थ आपके सामने रखा था, एक बार पुनः देख लेते हैं। मान लीजिए हमारे पास मिट्टी नाम की वस्तु है, पृथ्वी नाम की वस्तु है, भूत है। उसका स्थूल स्वरूप है एक मिट्टी का ढेला जो हमारे सामने है, स्थूल स्वरूप है, दिखाई दे रहा है, छू सकते हैं हम उसे। लेकिन अब बात आती है कि उसका अपना रूप क्या है। भाई मिट्टी में जो स्पर्श है वो तो वायु का गुण है, मिट्टी यानी कि पृथ्वी का अपना मूल गुण तो गंध है, तो फिर उसमें जो ये जो स्पर्श का गुण है तो वायु के कारण मिला है। तो फिर प्रश्न उठता है उसका अपना रूप क्या, स्वरूप क्या? तो कहा गंध, गंध उसका अपना रूप है। फिर आते हैं सूक्ष्म। अब थोड़ा उससे भी थोड़ा पीछे जाएँगे तो पता चलेगा कि सूक्ष्म क्या है। वो गंध भी पृथ्वी में आई कहाँ से? तो कहेंगे वो आई है तन्मात्राओं से, गंध तन्मात्रा से आई है, तभी तो पृथ्वी बनी है। तो पृथ्वी का जो मिट्टी का ढेला है उसका सूक्ष्म रूप है गंध तन्मात्रा।
फिर आते हैं अन्वय पर, यानी और पीछे चले जाइए। अन्वय यानी कि पांचों तत्वों में कोई एक चीज ऐसी है जो कॉमन है, सब में एक जैसी है, सब में अन्वित है। अन्वय का अर्थ ही है जो सब में अन्वित हो, सब में रहती हो। तो क्या कोई ऐसी योग्यता, कोई ऐसा गुण है? तो बोले हाँ है। क्या है? तो बोले वो हैं पृथ्वी के मूल तत्व सत्व रजस तमस, वो हर महाभूत में है, सब में मिलेंगे आपको, क्योंकि उसी से सब बने हैं। तो वो सत्व रजस तमस हो गए अन्वय। अब आया अर्थवत्व। प्रकृति से लेकर के और स्थूल भूतों तक, मिट्टी के ढेले तक ये जो निर्माण हुआ, ये जो रचना बनी, क्यों बनी ये? व्यर्थ में बन गई? नहीं, इसका एक प्रयोजन था, उद्देश्य था, और उस उद्देश्य को ही कहते हैं अर्थवत्व। बिना उद्देश्य के कुछ नहीं होता। अगर इन पांचों स्थितियों पर हमने संयम कर लिया, यानी कि इसे जान लिया एक एक को गहराई से, कि देखिए जो जल तत्व है, जल महाभूत है, इस जल महाभूत का स्थूल रूप क्या है, स्व यानी कि अपना रूप क्या है, सूक्ष्म रूप क्या है, अन्वय रूप क्या है और इसका उद्देश्य क्या है। ऐसे हर महाभूत के बारे में यदि जान लिया तो भूत जो है पांचों भूतों पर विजय प्राप्त हो जाती है। उदाहरण के तौर पर आज के जो वैज्ञानिक हैं, चाहे पाश्चात्य हैं, लेकिन उन पाश्चात्य वैज्ञानिकों ने भी क्या किया है, यही तो किया है। एक एक वस्तु को लिया और उस वस्तु का स्थूल रूप भी जाना, अपना रूप भी जाना, सूक्ष्म में भी गए, और कुल मिलाकर वो जानने का प्रयास कर रहे हैं कि अन्वय भी क्या है, यानी कि कुल मिला के किस तत्व से बने हैं। तो देखिए जितना जितना उन्होंने जान लिया उतना उतना नियंत्रण कर लिया है। जल पर, अग्नि पर, पृथ्वी पर, वायु पर नियंत्रण पा चुके हैं वो। यही संयम है। मैंने फिर एक पहले भी कभी कहा है, एक बार फिर दोहरा देते हैं, संयम का मतलब केवल आंख बंद करना नहीं है। संयम का मतलब है हमारा मन जो बाहर की तरफ है उसे अंदर की ओर लगाकर किसी एक विषय पर निरंतर चिंतन जारी रखना। वो वैज्ञानिक लोग भी करते हैं, खुली आंखों से करते हैं, इसलिए उन्हें भी संयम मिलता है। इसलिए उन्हें भी जिस वस्तु पर वो संयम कर रहे हैं उसकी पूरी जानकारी मिल जाती है, जय हो जाता है, विजय मिल जाती है उस पर। बस यही है संयम का फल। आगे अब योग दर्शन में हम व्यास भाष्य को पढ़ेंगे सूत्र पर, और व्यास भाष्य बड़ा सुंदर है। व्यास भाष्य में कुछ नई चीजें आपको जानने को मिलेंगी, भाषा से संबंधित और सिद्धांतों से संबंधित।
व्यास भाष्य में महर्षि वेदव्यास जी लिखते हैं, तत्र पार्थिवाद्याः शब्दादयो विशेषाः सहकारी भी धर्मैः स्थूल शब्देन परिभाषिताः। कह रहे हैं तत्र इन पांचों में पार्थिवाद्याः शब्दादयः, पार्थिव आदि जो शब्द आदि हैं, मतलब पृथ्वी, अग्नि, जल, वायु, आकाश और शब्द, स्पर्श, रूप, रस, गंध। हमें पृथ्वी आदि जो मूल तत्व हैं वो शब्द, स्पर्श, रूप, रस, गंध तन्मात्राओं से बने हैं। लेकिन यहां पर एक शब्द है शब्द, पार्थिवाद्याः शब्दादयः। यहां शब्द का मतलब शब्द तन्मात्रा नहीं है। इसे यूं समझ लीजिए कि पृथ्वी में जो त, मूल गुण है अपना वो गंध है, ठीक है, लेकिन एक और गुण है पृथ्वी में। अगर उस पृथ्वी के ढेले को ऐसे हाथ से पीटेंगे तो उसमें ध्वनि भी आएगी। शब्द तन्मात्रा नहीं, वो जो सुनाई देने वाला शब्द है वो शब्द। तो वो जो पृथ्वी आदि पांच तत्व हैं और शब्दादय जो शब्द आदि गुण है वो विशेष है उनमें। सहकारी भी ही धर्म ही स्थूल शब्देन परिभाषिता, वो अपने सहकारी धर्मों के साथ मिलकर के किसी स्थूल नाम से पुकारे गए हैं। उदाहरण के तौर पर, उदाहरण के तौर पर मैंने अभी बताया, जैसे हमारे हाथ में मिट्टी का ढेला है, केवल और केवल उसमें कोई गंध गुण ही थोड़ा ही है, बहुत सारे गुण हैं उसमें, तो कोई पृथ्वी का ही गुण थोड़ा ही है उसमें, तो जल का गुण भी है, अग्नि का गुण भी है, दिखाई दे रहा है वो, दिखाई देना अग्नि का ही गुण है, पृथ्वी का गुण थोड़ा ही है। अगर कोई वस्तु दिखाई दे रही है, समझ लीजिए उसमें अग्नि नाम का तत्व है। तो ये जो पृथ्वी आदि हैं और शब्द आदि हैं, शब्द स्पर्श रूप रस गंध, ये क्या है? वैसे तो विशेष हैं, लेकिन अपने सहकारी धर्मों के साथ मिलकर के, यानी कि अपने साथ वाले कुछ गुणों के साथ मिलकर के कुछ नया ही रूप बन जाते हैं। उदाहरण के तौर पर एक और उदाहरण ले लेते हैं, जैसे आटा, हम जो रोटी खाते हैं वो आटे से तैयार होती है, लेकिन सच में क्या आटे से तैयार हो जाती है? नहीं, उसे पानी भी चाहिए, अग्नि भी चाहिए, दोनों चीज चाहिए। लेकिन फिर भी हम क्या कहते हैं, आग से रोटी बनाई? नहीं, कोई मूर्ख ही कहेगा, और कोई कह दे तो लोग उसे मूर्ख कहेंगे कि भाई आग से रोटी कब से बनी जाने लगी, पानी से रोटी कब से बनने लगी, जबकि बिना आग पानी के रोटी बन ही नहीं सकती, असंभव है। फिर भी कहा क्या जाता है, आटे की रोटी। तो अपने सहकारी धर्मों को उसने साथ में लिया। सहकारी धर्म यानी कि आटे ने अग्नि को और पानी को साथ में जोड़ा, और फिर कुछ एक खाने योग्य रोटी के रूप में बदल गया आटा, और फिर उसको नाम हमने दिया रोटी। इससे पहले आटा नाम था उसका, अब नाम दे दिया रोटी। ऐसे ही बहुत सारी जो चीजें दुनिया में दिखाई दे रही हैं वो केवल एक से नहीं बनी है, किसी एक कण, किसी एक तत्व से नहीं बनी है, बल्कि उसके पीछे कुछ दो चार और तत्व जुड़े हुए हैं, तब जाके वो प्रयोग लायक बनी है। और उसे एक नाम दिया गया है, कोई भी नाम, उसे आप पत्थर नाम दे दीजिए, लोहा नाम दे दीजिए, उसे वस्त्र कपड़ा नाम दे दीजिए, फोन हमारे हाथों में है वो नाम दे दीजिए, तो केवल एक ही चीज से थोड़ी बने हैं वो, उनके साथ में और भी सहकारी धर्म जुड़े हुए हैं, तब जाके वो प्रयोग लायक बने हैं। और स्थूल शब्देन परिभाषिता, किसी स्थूल नाम से हम उसको बुलाते हैं। एतद भूतानाम प्रथमम रूपम, ये किसी भी भूत का पहला रूप है जो हम सीधे सीधे प्रयोग में ले रहे हैं। पृथ्वी, अग्नि, जल, वायु, आकाश का वो पहला रूप जो हमारे प्रयोग में आ रहा है। लेकिन द्वितीयम रूपम, थोड़ा और सूक्ष्म में जाइए तो द्वितीयम रूपम स्वसामान्यम मूर्ति भूमि स्नेहो जलम वह्नि उष्णता वायु प्रणामी सर्वतो गति आकाश इत्येतत् स्वरूप शब्देन उच्यते। अब बात आती है कि वस्तु का अपना मूल स्वरूप क्या है, किसी तत्व का अपना मूल रूप क्या है। पानी मेरे हाथ में है, क्या पानी में सच में केवल जल तत्व है, बाकी तत्व नहीं है? मैंने कहा था कोई भी वस्तु दिखाई दे रही है ना, तो बिना अग्नि तत्व के दिखाई नहीं दे सकती। क्या जल हमें दिखाई दे रहा है? हाँ, हमारे सामने दिखाई देता है हमें, तभी तो उठाकर पी लेते हैं। और अगर जल दिखाई दे रहा है तो इसका सीधा सा मतलब है उसमें अग्नि तत्व भी है। लेकिन प्रश्न ये तो फिर जल का अपना रूप क्या है, जिसको हम स्वरूप बोलते हैं। तो जल का स्व सामान्य मूर्ति ही भूमि स्नेहो जलम, कह रहे हैं जो स्व सामान्य रूप है वो हम बताते हैं। कोई अगर मूर्ति आपको दिखाई दे तो वैसे तो उसमें बहुत सारे तत्व मिले हुए होंगे, लेकिन उसका जो मौलिक तत्व है वो है भूमि। बिना भूमि के मूर्ति नहीं बन सकती, यानी बिना पृथ्वी के भूमि नहीं बन सकती। पृथ्वी उसमें मूल है, जैसे कि हमारे शरीर को पार्थिव शरीर कहते हैं। पहले भी मैंने शायद आप लोगों के सामने चर्चा रखी, हमारे शरीर को पार्थिव शरीर कहा जाता है। कारण क्या है? पार्थिव माने पृथ्वी से बना हुआ। पार्थिव का मतलब ही है पृथ्वी से बना हुआ। पर क्या सच में पांचों भूत नहीं है उसमें? क्या जल नहीं है? जल है हमारे शरीर में, बहुत मात्रा में जल है। अग्नि तत्व है, वायु तत्व है, आकाश तत्व है, सबके सब तो हैं, लेकिन अधिकतर मात्रा में पृथ्वी तत्व है, इसलिए हमारे शरीर को पार्थिव कहते हैं। तो ऐसे ही अगर कोई मूर्ति सामने दिख रही है तो क्या उसमें बाकी तत्व नहीं है? है, लेकिन मुख्य तत्व क्या है? तो कहा पृथ्वी अर्थात भूमि।
आगे जलम, पानी जो दिखाई दे रहा है उसका अपना गुण क्या है, अपना रूप क्या? तो कहा स्नेह, स्नेह, स्निग्धता, अर्थात तरलता, तरलता, लिक्विडिटी, ये उसका अपना मूल गुण है। बाकी गुण दिखाई देना आदि तो अग्नि से लिए हुए हैं। वहनी उष्णता, अग्नि जो जलती दिखाई दे रही है इसका अपना गुण क्या है? तो कहा उष्णता, गर्मी। फिर कहा वायु, वायु का अपना स्वरूप, स्वगुण क्या है? कहा प्रणामी, प्रणामी अर्थात एक स्थान से दूसरे स्थान तक जाने वाला, बहने वाला, लगातार गति करना। और उसके बाद आता है आकाश। आकाश का अपना गुण क्या है? तो सब जगह पर एक जगह से दूसरी जगह, एक स्थान से दूसरे स्थान पर वस्तुओं को भेजना, सर्वतो गति। वायु है निरंतर बहना, उसका अपना गुण है, और आकाश का अपना गुण है सर्वतो गति ही, हर स्थान पर चीजें जा सकती हैं अगर आकाश है तो। अब कह रहे हैं, अब देखिए पांचों तत्वों का अपना अपना रूप क्या है। पृथ्वी का अपना रूप है मूर्ति, आकार। जल का अपना रूप है स्नेह, स्निग्धता। वही जो जल हमारे सामने रखा है ना आज, उसका अपना रूप है, उसमें केवल स्निग्धता, बाकी तो उधार लिए हुए हैं। स्निग्धता यानी कि लिक्विडिटी, शीतलता भी कह सकते हैं। हालाँकि बिल्कुल अलग-अलग हैं। आगे कह रहे हैं वहनी उष्णता, और अग्नि का अपना गुण है उष्णता, गर्मी। वायु का अपना गुण है बहना, और आकाश का अपना गुण है सर्वतः गति, हर स्थान पर गति होना। इति एतत् स्वरूप शब्देन उच्यते। ये स्वरूप शब्द हैं अपने, मतलब जल का अपना रूप क्या है तो बताया जैसे स्नेह, स्निग्धता, तो ये अपना रूप है। और ये शब्द कभी भी पानी के लिए प्रयोग में नहीं आता कि अच्छा स्नेह ले आओ, कोई कहता है ऐसा नहीं, कहते हैं पानी ले आओ। लेकिन जब बात आएगी कि भैया पानी का अपना रूप है क्या, तो बोले स्नेह है, तो एक नया शब्द प्रयोग करना पड़ेगा। इसे स्वरूप शब्द कहते हैं। अत्र सामान्यस्य शब्दादयो विशेषाः तथा च उक्तम एक जाति समन्वितानाम एषाम धर्म मात्र व्यावृत्ति इति। अब समझने की बात यह है कि किसी भी वस्तु में कुछ गुण तो होते हैं सामान्य और कुछ गुण होते हैं विशेष। सामान्य गुण क्या होते हैं? जो सब में है वो सामान्य है। उदाहरण के तौर पर मैं और आप और सब लोग जो कक्षा में जुड़े हुए हैं, हम सब में सामान्य बात क्या है? अंग्रेजी में कहें तो कॉमन बात क्या है? कॉमन बात यह है कि हम सब मनुष्य हैं, तो मनुष्यता का गुण हम में सामान्य है, कॉमन है। हालाँकि आप कहेंगे मनुष्यता कोई सामान्य चीज है, मनुष्यता तो बड़ी विशेष चीज है, लेकिन सामान्य और विशेष का मतलब सरलता से मैं अगर कहूँ तो सामान्य जो सब में है और विशेष जो किसी किसी में है। जो योग्यता केवल मेरे पास है वो योग्यता विशेष है, और जो योग्यता सबके पास है तो कहा वो योग्यता है सामान्य योग्यता। उदाहरण के तौर पर जो हम पानी पीते हैं और जो हम श्वास लेते हैं, क्या पानी और हवा सामान्य चीजें हैं? इनके बिना तो जीवन ही संभव नहीं है। मर ना जाएँगे हम अगर श्वास ना मिले, हवा ना मिले और पानी ना मिले। लेकिन फिर भी कोई व्यक्ति कहे आकर के आओ आओ तुम्हें एक विशेष चीज दिखाता हूँ, और वो एकदम से आपको कमरे से बाहर ले जाए, आओ आओ एक विशेष चीज दिखाता हूँ। बोले क्या है विशेष? और वो पानी दिखा दे, गड्ढे में पानी भरा हुआ, ये रही विशेष। आपको वो पगला गए हो, ये क्या विशेष है? ये तो मैं रोज देखता हूँ, पीता हूँ, नहाता हूँ, मेरे स्नानागार में, हमारे रसोई में ये तो टंकियों में आता है पानी, इसमें विशेष क्या है? कोई कहे आओ आओ तो आपको विशेष चीज दिखाता हूँ, बोले क्या विशेष? घर के बाहर आओ एकदम जल्दी, देखो हवा चल रही है। अरे भैया क्या चल रही है हवा? हवा तो मेरे घर में भी है, मैं सांस ले रहा हूँ, कुछ खास हो तो बताओ, आंधी चल रही हो तो बताओ। सामान्य गड्ढे में पड़ा हुआ पानी दिखा दिया, बाढ़ आ रही हो तो दिखाओ। तो जो हमें सहज उपलब्ध है, सब जगह है, उसे कहते हैं सामान्य। और जो कहीं कहीं है, बस किसी एक आध में है, उसे कहते हैं विशेष गुण। तो ऐसे ही पाँचों तत्वों में देख लीजिए, पृथ्वी, अग्नि, जलवायु, आकाश, पाँच चीजें जो हम सीधे प्रयोग करते हैं, वो पानी जो हम प्रयोग करते हैं, वो पृथ्वी जो हम प्रयोग करते हैं, वो वायु जिससे हम श्वास लेते हैं, और वो अग्नि जिससे हम भोजन पकाते हैं, वो आकाश जिसे हम खाली जगह कहते हैं। इनमें सामान्य चीज क्या है ये देखिए। तो सामान्य क्या है? तो आप देखेंगे सामान्य है इनका अस्तित्व, सबका अस्तित्व है, एग्जिस्ट करते हैं सब, ये गुण इनमें सामान्य है। साथ ही साथ सबके सब प्राकृतिक हैं, प्रकृति से बने हुए हैं, ये इनमें सामान्य गुण है। लेकिन इनका अपना विशेष गुण क्या, जो केवल गुण इन्हीं में है, किसी और में नहीं है। उदाहरण के तौर पे जैसे ऊपर बताया गया, स्निग्धता, शीतलता केवल जल में है, बाकी किसी में नहीं है। गर्मी, उष्णता या दिखाई देना, ये केवल अग्नि का गुण है और किसी में नहीं है। आप कहेंगे गर्मी तो पानी में भी होती है, पानी को गर्म कर लेते हैं, वो पानी का अपना गुण नहीं है। दरअसल पानी के नीचे आग जलाई गई है, पानी ने आग को सोख लिया है, तब जाकर के पानी में गर्मी आई है, अपना गुण नहीं है। तो जो अपना गुण है केवल किसी और का नहीं है, वो है विशेष, जो केवल एक में है, और जो सब में है वो है सामान्य गुण। तो ऐसे ही कह रहे हैं सामान्य से शब्दादयो विशेषाः।
यहाँ पर किसी, मान लीजिए आकाश है, आकाश का गुण है शब्द। शब्द विशेष गुण है आकाश का, गंध विशेष गुण है पृथ्वी का, रस विशेष गुण है जल का, और बाकी सबने सबको थोड़ा थोड़ा दे रखा है। जैसे पानी गर्म भी हो जाता है तो अग्नि से उधार लिया हुआ है। पानी का कोई आकार भी हमें दिखाई देता है तो पृथ्वी से लिया हुआ है गुण, किसी और से लिया हुआ है। आगे कहा, तथा चौक्तम, जैसा कि कहा भी गया है, एक जाति समन्वितानाम एषाम धर्म मात्र व्यावृत्ति इति। किसी व्यक्ति को हम व्यक्ति के नाम से बुलाते हैं, लेकिन हम कई लोगों को एक साथ खड़ा कर दे तो हम एक जाति नाम दे देते हैं उसे। उदाहरण के तौर पे मेरा नाम प्रभाकर। आप में से जो लोग जुड़े हुए हैं, अगर मैं क्रम से देखूँ तो अभिषा, बबीता, बलजीत, बलराम, भारती, दीप्ति, धर्मपाल, डॉक्टर गुल हमीद करके ऐसे कई नाम जो मेरे सामने हैं। अब सोचिए, ये आपके अलग अलग पहचान है आपकी। आप यहाँ पर अलग अलग हैं, लेकिन अगर हम सब लोग कहीं एक जगह पर खड़े हो जाएँ, एक स्थान पर, और कोई व्यक्ति जा रहा हो तो वो क्या कहेगा? मनुष्य खड़े हैं, देखो। हम सब लोग सफ़ेद कपड़े में खड़े हो जाएँ, धोती कुर्ता पहन करके, तो पंडित खड़े हैं, देखो। तो ये जाति का नाम हमें दे दिया गया। हम इंडिविजुअल यानी कि अलग अलग स्वतंत्र रूप में भी हमारा अस्तित्व है, लेकिन कई बार हमें लोग जाति के नाम से भी बुला देते हैं। अगर मेरे पास गाय है, एक गाय है, दो गाय है, मैंने दोनों का नाम रख रखा है अलग अलग, किसी का नाम कुछ रख रखा है, किसी का नाम कुछ। हमारी गौशाला में भी गायों के अलग अलग नाम है, सब जगह होते हैं। लेकिन अगर मान लीजिए बहुत सारी गाय एक साथ चर रही हैं तो हम क्या कहेंगे? देखो गाय है, तो गाय उसका अपना निजी नाम नहीं है, गाय उसका जाति का नाम है। और जाति का नाम बनता कैसे है? तो कहा धर्म मात्र व्यावृत्ति। अगर एक धर्म सब में है, कॉमन धर्म है, धर्म माने गुण, क्वालिटी, विशेषता, सब में एक जैसा है, तो अपने आप तुरंत जाति बन जाएगी। जाति बनती ही तब है जब एक जैसा गुण सब में पाया जाए। पुरुषपना एक गुण है जो कई लोगों में एक साथ पाया जाता है, स्त्रीपना एक गुण है जो कई मनुष्यों में एक साथ पाया जाता है। तो ये स्त्री जाति बन गई, ये पुरुष जाति बन गई। ऐसे ही मान लीजिए कोई पशु है, पशुओं में भी कुत्ते बिल्ली होते हैं, एक जैसे गुण सब में होते हैं, जाति बन गई। लेकिन जिस जाति को हम आज जाति कहते हैं, जिसको जातिवाद के नाम से बुलाया जाता है, ठाकुर बनी आदि, तो ये जाति होती ही नहीं है, क्योंकि जैसे ही किसी का जन्म होता है एक जैसा गुण नहीं होता किसी में, किसी ये व्यापारी, ये व्यापारी, ये व्यापारी, उसे बनिया कहेंगे, ये भी लड़ने में, ये भी लड़ने में, ये ये भी लड़ने में, इसको राजपूत कहेंगे।
ये भी विद्वान, ये भी विद्वान, ये भी विद्वान, इसे ब्राह्मण कहेंगे, ऐसा होता ही नहीं है, संभव ही नहीं है ऐसा, इसलिए उसे जाति कहा ही नहीं गया। जाति मतलब वो गुण जो सब में एक जैसा है अपने आप, तो इसे कहते हैं जाति। तो जो एक गुण हम सब में समान है वो हमारी जाति तय करता है। आगे, दुनिया की कोई भी वस्तु, कोई भी पदार्थ सामान्य गुण और विशेष गुण दोनों से मिलजुली होगी। अगली पंक्ति पढ़िए, सामान्य विशेष समुदायो अत्र द्रव्यम। मैंने किसी को द्रव्य कहा, यानी कि मेरे पास ये रुमाल है, ये द्रव्य है, लेकिन इसे द्रव्य क्यों कहा? क्योंकि इसमें सामान्य गुण भी है और विशेष गुण भी है। सामान्य गुण है कि ये कपड़ा है, अब जितने भी कपड़े यहां पर हैं वो इसकी जाति में आ जाएंगे। और इसकी अपनी विशेषता क्या है कि छोटा है, सीमित आकार वाला है, केवल मुख पोंछा जा सकता है, पूरा शरीर इससे नहीं पोंछा जा सकता, इसे पहना नहीं जा सकता, ओढ़ा नहीं जा सकता रात को, इसलिए ये केवल रुमाल है, कपड़ों में भी रुमाल है। तो इसमें कुछ विशेष गुण भी हैं, कुछ सामान्य गुण भी हैं, यही किसी वस्तु को द्रव्य बनाते हैं। आगे कह रहे हैं द्विष्ठो ही समूह। अब ये जो किसी भी द्रव्यों का जो समूह होता है, ग्रुप, वो दो तरह का होता है। ऊपर बात कही थी ना, एक जाति बन जाती है, जाति, कई द्रव्य एक साथ मिल जाएं तो वो जाति बन जाते हैं, एक जैसे द्रव्य। तो कह रहे हैं जो द्रव्यों का समूह होता है, मान लीजिए ऐसे ऐसे बहुत सारे रुमाल आ जाएं, बहुत सारे रुमाल, मान लीजिए कोई पेड़ है, अलग-अलग भी पेड़ है, लेकिन बहुत सारे पेड़ आ जाएं, मनुष्य है, अलग-अलग है, बहुत सारे मनुष्य आ जाएं, तो ये जो समूह है ये दो तरह से पहचाना जाता है। कैसे दो तरह से? तो कह रहे हैं सबसे पहला प्रत्यस्तमित भेद अवयवानुगतः। एक क्षण रुकिए, दो तरह का समूह होता है, क्षमा कीजिएगा, दो तरह का समूह होता है, ग्रुप होता है दो तरह का। पहला प्रत्यस्तमित भेद अवयवानुगतः, जिसमें जिस नाम में ही पता चल जाए कि चीजें अलग-अलग हैं, जिसमें पता चल जाए कि चीजें अलग-अलग हैं, और एक जिसमें पता ना चले कि चीजें अलग-अलग हैं कि नहीं हैं। उदाहरण के तौर पर हमने दो तीन शब्द प्रयोग में लेने हैं और देखना है कि क्या हमें पता चलता है कि इसके अंदर क्या है और यह हमें पता नहीं चलता कि इसके अंदर क्या है। उदाहरण के तौर पर शरीर शब्द है। क्या हमें पता चलता है कि शरीर में कौन से अलग अलग पार्ट है? हालाँकि जो हमारा शरीर है वो ग्रुप है, समूह है। किससे बना है? अंगों से बना है। हाथ, पैर, आँख, नाक, सिर, त्वचा, अस्थि, इन सबको मिला के शरीर बना है। शरीर कोई एक चीज़ नहीं है, कई चीज़ों का एक ग्रुप है, समूह है। क्या उस शरीर शब्द का प्रयोग करते हुए हमें पता चल रहा है कि शरीर किन से मिलकर के बना है? नहीं। ऐसे ही मान लीजिए वृक्ष है। अब वृक्ष भी कई अवयवों से मिलकर के बना है। क्या हमें पता चल रहा है कि इसके अवयव क्या क्या है? डाली है, पत्ता है, फूल है, नहीं पता चल। वृक्ष शब्द से यह पता नहीं चल रहा। आप कहेंगे हमें तो पता है वृक्ष ऐसे है, शरीर अंगों से मिलकर बना, यह आपको पहले से पता है। किसी अनजान व्यक्ति को कहा जाए शरीर, क्या बताएँगे उसे? उसे क्या पता चल जाएगा शरीर शब्द सुनने से ही कि किससे मिलकर बना है? क्या उसे वृक्ष शब्द सुनते ही पता चल जाएगा क्या अवयव क्या है इसके, इसके अंग क्या क्या है? नहीं, पार्ट कौन कौन से, नहीं पता चलेगा। लेकिन अब अगले दो शब्द सुनिए। यूथ, यूथ कहते हैं मनुष्यों का समूह। यूथ माने मनुष्यों का समूह। अब एक नाम दिया मनुष्यों का समूह, इस नाम को सुनते ही हमें पता चल रहा है कि समूह एक नाम है, पर किसका समूह है? मनुष्यों का, यानी कि मनुष्य है इसके अंदर, हमें सुनते पता चल गया। जैसे हमने कहा पशुओं का झुंड, तो पता चल गया इसका मतलब उसमें पशु हैं, इंसानों का नहीं है। चलो ये तो और थोड़ा अलग लग रहा होगा। आपने सुना वनम जंगल, हमने सुना वनम जंगल। जंगल का मतलब ही होता है पेड़ों से, जिसमें बहुत सारे पेड़ हों उसको जंगल कहा जाता है। यानी कि एक तो शरीर है, वृक्ष है, शरीर एक अलग वस्तु है, लेकिन वो भी कई चीजों से, अलग-अलग चीजों से मिलकर के बना है। यानी कि शरीर में आँख एक अलग चीज है, कान एक अलग चीज है, हाथ एक अलग चीज है, बहुत सारी चीजें मिली हुई हैं। लेकिन किसी समूह में, किसी ग्रुप में, मान लीजिए पार्टी है या फिर लोगों का झुंड खड़ा है, लोग हैं, तो सब में एक जैसे हैं सब। ये भी मनुष्य, ये भी मनुष्य, ये भी मनुष्य, ये भी मनुष्य, सब एक जैसे मनुष्य। ऐसा नहीं है जैसे शरीर में हाथ अलग है, पैर अलग है, आँख अलग है, कान अलग है, त्वचा अलग है, ना, सब एक जैसे हैं। ऐसे ही पेड़ है, पेड़ में डाली अलग है, फूल अलग है, पत्ता अलग है, फल अलग है, लेकिन उन पेड़ों से मिलकर के जो वन बना, जंगल बना, उसमें सब एक जैसे ये भी पेड़, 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 ये भी पेड़। तो कुल मिला के समूह दो तरह के होते हैं। पहला, जिसमें हर अंग अलग अलग होता है, जैसे हमारा शरीर, और एक वो समूह जिसमें हर अंग एक जैसा होता है, जैसे जंगल। अब आगे कह रहे हैं, शब्देन उपात्त भेदावयवानुगत समूह। माने पहला समूह वो होता है जिसमें हमें पता ही नहीं चलता कि समूह किस चीज़ का है। नहीं पता चलता। दूसरे में पता चल जाता है नाम सुनते ही कि समूह किस चीज़ का है। उदाहरण के तौर पर कहा, उभये देव मनुष्याः। दो समूह खड़े हैं साहब यहाँ पर, देव और मनुष्यों का। देवताओं का समूह और मनुष्यों का समूह। तो पता चल गया इसके अंदर देवता हैं, इसके अंदर मनुष्य हैं। समूह का एक भाग देवता, देवताओं का है, दूसरा भाग मनुष्यों का समूह है। ऐसे हमने कह दिया आम का जंगल तो पता चल गया आम के पेड़ खड़े। केवल जंगल कहने मात्र से नहीं पता चला, जंगल कहने मात्र से तो पता चला कि पेड़ खड़े। किसके पेड़ खड़े हैं ये नहीं पता चला। ये कब पता चलेगा? जब नाम ही ऐसा हो। तो कुल मिला के दो तरह का समूह हमने देखा। एक के नाम से ही पता चल जाता है, देव मनुष्याः, यानी कि दो ग्रुप खड़े हैं, एक में देवता एक में मनुष्य। आम्रवनम, अथा आम के पेड़ हैं इसमें, लेकिन एक में पता ही नहीं चलता क्या है इसके अंदर, शरीर है। मान लीजिए हम हमने कहा जनता खड़ी है, अब जनता में कौन जनता खड़ी है भाई, किस तरह के लोग खड़े हैं हमें क्या पता। जंगल है, कौन से जंगल है, कौन से पेड़ खड़े हैं हमें नहीं पता। तो एक नाम से ही पता चल जाता है इसके अंदर क्या है, एक में नाम से नहीं पता चल पाता कि इसके भीतर क्या है। कह रहे हैं ताभ्याम एव अभिधीयते समूह, बस इस दो तरह के नामों के ही समूह मिलेंगे आपको कहीं भी, कोई भी ग्रुप का नाम रख लीजिए, ग्रुप का नाम दो ही तरह का होगा, या तो उससे पता चल जाएगा इस ग्रुप में क्या चीज है, और एक से पता नहीं चल पाएगा कि क्या है। आगे देखते हैं, सच भेद अभेद विवक्षित। और इसमें क्या है कि हमारी इच्छा है, क्या हम भेद दिखाना चाहते हैं नहीं दिखाना चाहते। अगर हमें नहीं दिखाना तो बोल दो जंगल है, और हमें पता सामने वाले को पता करवाना है कि कैसा जंगल है तो वो नाम ही अलग पुकार लो उसका, कह दो जी साहब चीड़ का जंगल है, चीड़ के पेड़ होते हैं। तो भेद बताना है कि नहीं बताना ये आप पर निर्भर करता है, उसी तरह के नाम का हम प्रयोग करते हैं। जैसे आम्राणाम वनम, या तो वन शब्द का प्रयोग कर लो सीधे तो पता नहीं चलेगा वन जंगल किसका है, या आम्राणाम वनम बोल दो तो थोड़ा सा भेद भी पता चल जाएगा भाई आम का जंगल है। ब्राह्मणानाम संघ, या तो ये बोल दो कोई संगठन है, संगठन कौन सा है नहीं पता, या बोल दो ब्राह्मणों का संगठन है, तो थोड़ा स्पष्ट हो जाएगा।
तो आम्रवनम आम्रवणम बोल दीजिए, ब्राह्मण संघ बोल दीजिए, थोड़ा स्पष्ट हो जाता है। अब ये तो हो गया एक तरह का विभाग। किसी भी ग्रुप का, किसी भी समूह के दो विभाग कर दिए, एक वो समूह जिसके नाम से पता चल जाता है इसमें क्या है, एक वो जिसके नाम से नहीं पता चल पाता कि इसमें क्या है। अब कह रहे हैं दूसरा नजरिया देखिए, सपुनर्द्विविधो युत सिद्धावयवो अयुत सिद्धावयवश्च। उस समूह को दो भागों में और बांटा जा सकता है, युत सिद्ध अवयव और अयुत सिद्ध अवयव। अब ये युत अयुत सिद्ध अवयव क्या होते हैं? देखिए, एक होता है युत सिद्ध अवयव, कह रहे हैं दो किसी समूह में, किसी ग्रुप में दो अलग-अलग चीजें हैं और वो दो अलग-अलग चीजें अगर अलग-अलग रहें तो भी उनका अस्तित्व रहेगा। एक होता है अयुत सिद्ध अवयव, कि भाई समूह के अंदर दो चीजें हैं पर वो दोनों साथ में रहेंगी तो ही समूह रहेगा, एक हट गई तो समूह रहेगा ही नहीं। या जंगली, मान लीजिए एक वन में पचास पेड़ खड़े हैं, आम का एक जंगल है उसमें पचास पांच सौ खड़े हैं, उन पांच सौ में से एक का अपना अलग अस्तित्व है, दूसरे का अलग अस्तित्व है, तीसरे का अलग, चौथे का अलग, पांचवें का अलग, छठे का अलग, सबका अलग अस्तित्व है। इसे कहते हैं युत सिद्ध अवयव, दोनों का अलग अलग अस्तित्व है। एक है अयुत सिद्ध अवयव, जैसे हमारा शरीर। अब हमारे शरीर में कितने अवयव हैं सोचिए, आंख, नाक, कान, हाथ, पैर। क्या एक का अवयव मतलब हर अंग स्वतंत्र है? नहीं, आपस में जुड़ा हुआ है। आपस में कैसे जुड़ा हुआ है? अगर हमारी आंख में गड़बड़ होती है तो उसका असर दूसरे अंग पर भी आएगा, निश्चित रूप से आएगा। अगर हमारे कान खराब हो गए तो दूसरी इंद्रिय भी खराब हो सकती है, पूरी संभावना होगी होगी। उदाहरण के तौर पर ये जो मेरा गला है, गले से ऊपर ऊपर वाला हिस्सा सिर जिसको हम कहते हैं, सिर मेरे शरीर का एक अंग है, अवयव है। अगर सिर काट दिया जाए तो पैर पैर के रूप में रहेंगे? नहीं रहेंगे। क्या मेरा शरीर शरीर बचेगा? नहीं बचेगा। लेकिन अगर जंगल में आम के पेड़ हैं, आप पांच आम के पेड़ काट दीजिए, दस आम के पेड़ काट दीजिए, ग्यारहवें पर रत्ती भर असर नहीं पड़ेगा। हमारे शरीर में असर पड़ता है, हमारे शरीर में असर पड़ता है। अगर हाथ कट जाए तो दूसरे हाथ पर असर आएगा। क्या आएगा कि दोनों हाथ मिलकर के कुछ काम कर रहे थे, वो काम सारे बंद हो जाएंगे। अब जो एक हाथ से हो सकता है सो हो जाएगा, कोई छोटी सी वस्तु उठा के रखनी है रख देंगे, लेकिन जो दोनों हाथों से हो रहा था वो काम बंद, यानी इसकी योग्यता समाप्त हो गई दूसरे के हटते ही। जैसे ये हाथ हटा, इसकी योग्यता आधी समाप्त हो गई।
एक अवयव का दूसरे पर असर पड़ रहा है। युत सिद्ध अवयव और अयुत सिद्ध अवयव। अब कह रहे हैं युत सिद्ध अवयव क्या होते हैं? समूहवनम संघ जैसे मान लीजिए पेड़ों का समूह जिसको हम जंगल कहते हैं, या फिर ब्राह्मणों का समूह जिसको हम संघ कह देते हैं, ब्राह्मणों का, क्षत्रियों का, जिसे हम संघ कहते हैं। उनमें हर व्यक्ति की एक अलग आइडेंटिटी होती है, एक अलग अस्तित्व होता है, अलग पहचान होती है, सबका अलग अलग काम होता है। एक सैनिक अगर मर गया तो दूसरा उसकी जगह ले लेता है। एक पेड़ हट गया तो हट गया, कोई बात नहीं, स्वतंत्र अस्तित्व में जी रहा था वो। लेकिन कुछ होते हैं अयुत सिद्ध अवयव, साथ में नहीं, मतलब साथ में ही जी सकते हैं, अलग अलग उनका अस्तित्व नहीं है। उदाहरण के तौर पर शरीरम, हमारा शरीर, भाई सारा का सारे जो अंग है कुल मिलाकर के सबको मिलाया जाए तो शरीर है, और आप किडनी हटा दें तो शरीर शरीर उस रूप में बचेगा ही नहीं, आधे काम बंद हो जाएँगे। और दोनों किडनी हटा दी तो आदमी गया काम से। ऐसे वृक्ष, अब वृक्ष है, वृक्ष बहुत सारे अंगों से मिलकर बना है, परमाणुओं से, लेकिन सबको मिला के बना है, काट दो तो पेड़ पेड़ नहीं रहेगा। तो शरीर, वृक्ष और परमाणु, परमाणु भी प्रकृति के तत्वों से मिलकर के बना है, परमाणु भी प्रकृति के तत्वों से मिलकर बना है। प्रकृति के तत्व हटा दिए, परमाणु परमाणु नहीं रहेगा, समाप्त उसी समय। तो ये दो तरह के भेद यानी कि अलग-अलग विभाग और कर दिए। एक तो युत सिद्ध अवयव, ऐसा समूह जिसके अवयव अलग-अलग अस्तित्व रखते हैं, और ऐसा समूह जिसके अवयव अलग-अलग अस्तित्व नहीं रखते, उन्हें एक दूसरे की जरूरत है। जैसे शरीर के अंगों को एक दूसरे की जरूरत है, वृक्ष के अलग-अलग अवयवों को अगर तना ही ना हो तो फूल पत्ते एग्जिस्ट ही नहीं करेंगे, उन्हें आवश्यकता है एक दूसरे की। तो कह रहे अयुत सिद्ध अवयव भेदानुगत समूहो द्रव्यम इति। अब ये जो अयुत सिद्ध अवयव है, ध्यान दीजिएगा, दो तरह के ग्रुप बताए हैं। एक तो जंगल ग्रुप है, समूह है, जिसमें कई सारे पेड़ हैं, सबका अलग अस्तित्व है, हर पेड़ अपनी एक अलग सत्ता रखता है। बस उन सब पेड़ों को मिला के हमने एक नाम दे दिया, जंगल, वन। वो सच में कोई चीज नहीं है। वन नाम की कोई चीज होती है दुनिया में? नहीं। हमने नाम रख दिया कि भैया बहुत सारे पेड़ एक जगह देखेंगे तो हम इसको वन कह देंगे, बहुत सारे मनुष्य एक जगह खड़े होंगे ना तो हम इसको संगठन कह देंगे। सच में संगठन कोई चीज नहीं है कि आप ला के दिखा दो साहब ये है।
सच में कुछ नहीं है वो। सच में जंगल कोई चीज नहीं है, ला के दिखा दो। सच में संगठन कोई वस्तु नहीं है। जैसे कोई संगठन का लेटर हेड ला के दे और उस पर लिख कर दे एक प्रार्थना पत्र, जी ये ये है, तो कलेक्टर जाके कहे संगठन को लेके आओ जाओ। संगठन का लेटर हेड तो है पर संगठन कहाँ है, उससे बुलवाओ पहले ये बात। अब बड़ी समस्या आ जाएगी, संगठन से ये बात कैसे बुलवा दें। तो प्रधान और मंत्री आएगा और वो अपनी बात कहेंगे, तो कलेक्टर कहे कि भैया ये तो प्रधान है, ये तो अलग-अलग मनुष्य बैठे हैं दो, मैं संगठन की बात कर रहा हूं। जैसे मान लो हमारा धर्मवीर संस्थान है या आर्य समाज है, मान लो आर्य समाज एक संगठन है। जब हम कहते हैं आर्य समाज की बात सुननी चाहिए, किस आर्य समाज की? अरे मनुष्य की, जो आर्य समाज के लोग हैं उनकी बात सुननी चाहिए, जो नेता विद्वान हैं, संचालक है, उनकी बात सुननी चाहिए। इसी का मतलब है आर्य समाज की बात सुननी चाहिए। आर्य समाज अलग से कोई आइडेंटिटी नहीं है, कोई व्यक्ति नहीं है जाके बोल देगा मैं हूँ आर्य समाज, मेरी बात सुनो। तो हमने नाम रखा हुआ है। लेकिन एक दूसरा समूह होता है जो अलग-अलग आइडेंटिटी नहीं होती उसमें चीजों की। जैसे हमारा शरीर है, जैसे पेड़ है, मिला ये भी कुछ बहुत सारे अंगों को मिलाकर के बना है। मेरा शरीर भी अंगों को मिला के बना है, पेड़ भी अंगों को मिलाकर के बना है, लेकिन पेड़ एक स्वतंत्र अस्तित्व बन गया अब। क्यों? क्योंकि उसके अंदर के जो अंग हैं वो अलग-अलग नहीं है, वो सच में आपस में कनेक्ट हैं, जुड़े हुए हैं, एक दूसरे को सहायता दे रहा है, एक अंग पर दूसरा अंग आश्रित है। और जब कोई ऐसा समूह बनता है कि एक अंग दूसरे अंग पर आश्रित हो जाता है, उसे कहते हैं द्रव्य। ध्यान दीजिएगा, वही वास्तव में वस्तु होती है। उदाहरण के तौर पर एक और उदाहरण देता हूँ। जैसे मेरे पास फोन है, मोबाइल है, इस मोबाइल का हर पार्ट एक दूसरे से गुथा हुआ है, एक दूसरे पर आश्रित है। कैमरा बाकी सारे बैटरी पर आश्रित है, बैटरी कैमरे पर आश्रित है। कैमरा ना हो, बाकी प्रोसेसिंग ना हो तो बैटरी क्या करेगी, क्यों लगाई जाएगी? स्क्रीन बाकी पर आश्रित है, स्क्रीन अपने में स्वतंत्र काम कर ही नहीं सकती, नहीं कर सकती, संभव ही नहीं है। तो ऐसे जितने भी इसके पार्ट हैं वो एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। ऐसे ही हमारे शरीर में किडनी किसी और से जुड़ी हुई है, जो हमारे फेफड़े हैं वो किसी और से जुड़े हुए हैं, हृदय किसी और से जुड़ा हुआ है, एक दूसरे के सहायता से सब चल रहे हैं। तो जब ऐसा कुछ बनता है तो इसको द्रव्य, इसको एक नाम दिया गया मोबाइल। मोबाइल नाम की चीज दुनिया में है, घड़ी नाम की चीज दुनिया में है, ऐसे ही रुमाल नाम की चीज दुनिया में है, क्योंकि हर धागा दूसरे धागे को सहयोग दे रहा है। बिना एक, एक दूसरे के सहयोग के धागे आपस में रुमाल कहलाएँगे ही नहीं। अब लेकिन जंगल पर आइए, क्या एक पेड़ दूसरे पेड़ को सहायता दे रहा है? नहीं।
ऐसे ही आइए किसी संगठन में क्या एक व्यक्ति दूसरे व्यक्ति के आश्रय से टिका हुआ है? नहीं, ये अपना जीवन जी रहा है, वो अपना जीवन जी रहा है। हाँ, किसी मामले को लेकर के दोनों मिलके काम कर लेते हैं, पर वैसे अस्तित्व में ये अलग जीवन जी रहा है, ये अलग जीवन जी रहा है। तो कुछ नाम हम देते हैं, जितने संगठनों के नाम है वो मनुष्यों ने दिए हुए हैं, वो सच में कोई वस्तु है नहीं, वो अपना व्यवहार चलाने के लिए कुछ नाम हमान हमने दिया है। ऐसे जंगल कोई सच में चीज नहीं है, कोई वस्तु नहीं है जंगल, वो हमने नाम दिया हुआ है। लेकिन पेड़ एक वस्तु है, मनुष्य का शरीर एक वस्तु है, फल एक वस्तु है। जबकि फल, अब सोचिए, फल एक वस्तु है क्योंकि उसके अलग-अलग जो अंदर परमाणु है वो एक दूसरे से गुथे हुए हैं। तो हमने नाम नहीं दिया, वो प्रकृति की तरफ से ही बन करके आए हैं। जबकि दुनिया में हर चीज अवयवों से ही तो बनी है, लेकिन किसी को हम वस्तु कहते हैं और किसी को हम वस्तु नहीं कहते, कोई हमारी कल्पना होती है। तो पहली चीज, जंगल हमारी कल्पना है, लेकिन पेड़ मनुष्य के द्वारा बनाया गया एक स्वतंत्र अस्तित्व है। भले ही सब कुछ अंगों से मिलकर बना है, सब कुछ कुछ ना कुछ जुड़ करके बना है। तो कह रहे हैं अयुत सिद्ध अवयव भेदानुगत समूह, ऐसा समूह जिसमें हर अंग दूसरे अंग की सहायता से टिका हुआ है, उसे हम द्रव्य कह देते हैं। इति पतंजलि, ऐसा पतंजलि जी मानते हैं। पतंजलि जंगल को कोई द्रव्य नहीं मानते, जंगल कोई वस्तु नहीं है, द्रव्य नहीं है, और संगठन कोई द्रव्य नहीं है, हमारी कल्पना है, हमारा व्यवहार चलाने के लिए दिया गया नाम है। पतंजलि जी की दृष्टि में यह सब द्रव्य नहीं है, द्रव्य वो जो आपस में जिसके अंग एक दूसरे से गुथे हुए हैं। आगे, एतत् स्वरूपम इति उक्तम, ये वस्तु का स्वरूप है। पहले हमने स्थूल स्थिति देखी थी, स्थूल स्थिति जो बाहर आंखों से दिखाई दे रही है, हाथ से छुई जा रही है, लेकिन उसका स्वरूप क्या है वस्तु का, वो बता दिया। स्वरूप कैसा है तो यहां पर बताया कि सबसे पहले हमें यह जानना है, सामान्य गुण होते हैं, विशेष गुण होते हैं, सामान्य विशेष गुणों से मिलकर के कोई वस्तु बनती है। फिर जब गुणों से मिलकर वस्तु बनी तो संगठन बन गया। अब संगठन दो तरह का होता है। कैसा संग-, संगठन होता है तो दो तरह का होता है। सबसे पहला शरीर, दूसरा आ, कोई संगठन, मतलब कोई समूह। शरीर तो हमारा सबका अलग अलग है, कई शरीरों को मिला दिया तो समूह बन जाता है। एक वृक्ष नाम का समूह है, संगठन है, वृक्ष में भी अवयव है, दूसरा कई वृक्षों को मिला के जंगल नाम का अवयव है। इनमें से द्रव्य किसे कहें तो कह रहे हैं शरीर एक द्रव्य है, वृक्ष एक द्रव्य है, जंगल द्रव्य नहीं है। यह है वस्तु का स्वरूप। अब आइए तीसरी चीज है सूक्ष्म क्या होता है, सूक्ष्म स्थिति क्या है। वैसे छह बजकर अड़तालीस मिनट हो गए हैं, तो मैं सोचता हूं इसको सूक्ष्म स्थिति और अव्यय के बाद में सूक्ष्म सूक्ष्म के बाद में अन्वय और अन्वय के बाद में अर्थवत्व, ये हम कल देखेंगे क्योंकि आज समय पर्याप्त हो गया, छह बजकर अड़तालीस मिनट हो गए हैं, मैं प्रवाह में समय नहीं देख पाया। तो अगर आप लोगों को प्रश्न आदि करने हैं तो कर सकते हैं।